जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर हमारे अपने YouTube channel study with Shubham में। तो आज मैं आप लोगों को प्रीवियस ईयर के जो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे और बहुत सारे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को जीके से संबंधित प्राचीन भारत का जो इतिहास है उससे संबंधित इस वीडियो में हम लोग प्रश्न करने वाले हैं, जो कि लगभग हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन दिया गया है, बहुपति प्रथा निम्न में से किसमें पाई जाती थी? तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? हुडो। ऑप्शन बी यहाँ पर हमारा बिल्कुल राइट आंसर है, हुडो जो है बहुपति प्रथा इस वंश में पाई जाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम बौद्ध संगीत कहाँ हुई थी? वैशाली, राजगृह, कुशीनगर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हमारा यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, राजगृह में प्रथम बौद्ध संगीत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मलविकाग्निमित्र का नायक पुष्यमित्र शुंग से किस प्रकार से संबंधित था? यानी इनका जो संबंध इन दोनों के बीच में बताना था, उसका बेटा था, भाई था, पिता था या फिर नाती था। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? उसका बेटा था। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अग्निमित्र जिसने यवनों को पराजित किया, शुंगमित्र शुंग का बेटा था। अगला प्रश्न, मौर्य काल के दौरान शिक्षा का प्रसिद्ध क्षेत्र कौन सा था? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर ऑप्शन देंगे उज्जैन, तक्षशिला, नालंदा या फिर विक्रमशिला। तो जो इसका राइट आंसर है वो क्या है? ऑप्शन ए यहाँ पर है, उज्जैन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन क्षत्रियों के शाक्य वंश से था? गौतम बुद्ध, महावीर, ऋषभदेव या फिर चंद्रगुप्त मौर्य। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, गौतम बुद्ध, जो कि क्षत्रियों के शाक्य वंश से संबंधित थे, जो कि शुद्धोधन के पुत्र थे। अगला प्रश्न, तक्षशिला के किन दो नदियों के बीच में था? यानी तक्षशिला कौन सी दो नदियों के बीच में था? सिंधु या फिर झेलम, या फिर झेलम चिनाब, चिनाब या रावी, या फिर चिनाब और व्यास। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, सिंधु और झेलम। तक्षशिला सिंधु और झेलम नामक दो नदियों के बीच में था, जो अभी कहाँ है? पाकिस्तान में है। अगला प्रश्न, बौद्ध धर्म ग्रंथों के जीवक का उल्लेख है, वह कौन थे? व्यापारी, राजा, चिकित्सक या फिर पुलिस। बौद्ध धर्म ग्रंथों में जीवक का उल्लेख है तो वह कौन थे? तो जीवक एक चिकित्सक थे।
जीवक गौतम बुद्ध के समय में एक चिकित्सक थे। यहाँ पर राइट आंसर है option C. Next question, Shatapatha Brahmana किस वेद से संबंधित है? ऋग्वेद, शुक्ल यजुर्वेद, सामवेद या फिर अथर्ववेद। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए शुक्ल यजुर्वेद। शतपथ ब्राह्मण यजुर्वेद की शाखा शुक्ल यजुर्वेद से संबंधित हैं। अगला प्रश्न, कविराज की उपाधि किसने धारण की? स्कंदगुप्त, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त या फिर कुमारगुप्त। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी समुद्रगुप्त। तो यहाँ पर समुद्रगुप्त साम्राज्य का सम्राट था जिसने 325 से 375 ईस्वी तक राज किया। वह एक शक्तिशाली सम्राट था, इसी कारण उसे कविराज की जो है उपाधि दी गई। वह साथ ही में विद्वान भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा महाजनपद गोदावरी नदी के किनारे है? ये most important question. Magadh, Asmaka, Vajja या फिर सूरसेन। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी अस्मक। तो यहाँ पर इसके बारे में पूरी डिटेल्स में जान लेते हैं। अस्मक महाजनपद वर्तमान भारत के महाराष्ट्र क्षेत्र था। यह गोदावरी नदी के किनारे इसकी राजधानी पोटन थी। यह एकमात्र महाजनपद था जो विंध्याचल के दक्षिण में था और दक्षिण पथ में था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उज्जैनी किस महाजनपद की राजधानी थी? अवंती, अंग, कौशल या फिर सूरसेन। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए अवंती। उज्जैनी अवंती महाजनपद की राजधानी थी। यह आज के मालवा के क्षेत्र में थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्ष कुमार चरितम की रचना किसने की? रचयिता किसके दरबारी कवि थे? दंडिन नंदिवर्मन द्वितीय, भैरवी नंदिवर्मन द्वितीय, अम्पार दंडिवर्मन प्रथम या फिर भैरवी नरसिंह वर्मन प्रथम। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए दंडिनी नंदिवर्मन द्वितीय ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, महावीर स्वामी जी ने जैन धर्म के पांच महाव्रतों में कौन सा महाव्रत जोड़ा? अहिंसा, अस्तेय, अपिग्रह या फिर ब्रह्मचर्य। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी ब्रह्मचर्य। तो यहाँ पर इसे जो है वो जोड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, महावीर स्वामी जी का जन्म कब हुआ था?
540 ईसा पूर्व, 550 ईसा पूर्व, 560 ईसा पूर्व या फिर 555 ईसा पूर्व। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए 540 ईसा पूर्व में वैशाली के कुंड ग्राम में हुआ था। इनका बचपन का नाम वर्धमान था। इनके पिता का नाम क्या था? सिद्धार्थ और इनकी माता का नाम त्रिशला था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन पूरा पाषाण यानी पुराने पत्थर लोगों का मुख्य व्यवसाय था? कृषि, खेती, शिकार करना या फिर मछली पकड़ने वाला। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, शिकार करना। पूरा पाषाण यानी पुराने पत्थर लोगों का मुख्य व्यवसाय शिकार करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता में लेखन ब्रुस्ट्रोफेडन था, यानी इसका मतलब क्या है? या बाएं से दाएं लिखा गया था या दाएं से बाएं लिखा गया था, इसे बारी से से बाएं और दाएं और दाएं से बाएं लिखा जाता था या नीचे तक लिखा गया था। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, इसे बारी बारी से बाएं से दाएं और दाएं से बाएं लिखा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित में से दो नगरों में से कौन घाघरा नदी के तट पर था? हड़प्पा और रोजरी, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, कालीबंगा या फिर बनवाली या फिर रंगपुर सुरकोटदा। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन सी, कालीबंगा और बनवाली, जो कि कालीबंगा का जो नया नाम है वो क्या है? हनुमानगढ़, और बनवाली को जो अब कहा जाता है वो है हरियाणा, हरियाणा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द उस परिवार के मुखिया के लिए प्रयोग किया जाता था जिसे के पास उत्तर वैदिक के दौरान भूमि का स्वामित्व होता था? गृहपति, गोधमा, जमींदार या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, गृहपति। नेक्स्ट क्वेश्चन, रथकार कौन थे? रथ निर्माता, जुलाहा, हस्तशिल्प पुरुष या फिर प्रगालको। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, रथ निर्माता। उत्तर वैदिक काल में रथकार रथ निर्माता होते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्वेतांबर तपस्वी को कितनी संपत्ति रखने की अनुमति थी? 10, 12, 14 या फिर 16। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन 14। तो इसके बारे में डिटेल्स में जान लेते हैं। जैन धर्म में श्वेतांबर तपस्वी को 14 संपत्ति रखने की अनुमति, जिसमें लंगोट, कंधे का कपड़ा आदि शामिल था, जबकि दिगंबर तपस्वी को कपड़े सहित किसी भी संपत्ति का त्याग करना चाहिए और केवल दो संपत्ति की अनुमति थी, जो हैं राजोहरण और एक कमंडल। तो होप करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ पर आप लोगों को जीके से रिलेटेड नई वीडियो मिलती रहेंगी। Thanks for watching.